नमस्ते दोस्तों, आज हम मटर और चूड़ा का भुजा बनाएँगे। हरा मटर है, इसको फ्राई करेंगे। इसको पहले छील के निकाल लेंगे। इस तरह से सारे मटर को छिलका हटा देंगे और मटर को निकाल लेंगे। आधा के जी मटर है, इसे छीमी भी बोला जाता है। सर्दियों के दिन में मेरे घर में बच्चे लोग को बहुत पसंद है, इसलिए आज बनाएँगे भूजा और मटर फ्राई करेंगे। सारे मटर को दाने निकाल लिए और चलेंगे बनाने। पहले चूड़ा फ्राई करेंगे। कढ़ाई गर्म हो चुका है, अब इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे। तो तेल आधा के जी चूड़ा ले लिए हैं। तेल गरम हो चुका है, अब चूड़ा को उसमें डालेंगे और फ्राई करेंगे। चूड़ा को चलाते रहेंगे और भूनेंगे। आप चाहे तो इसमें प्याज, मिर्च डालकर भी भून सकते हैं। हम सिंपल भून रहे हैं। अभी हाई फ्लेम पर भूनेंगे। पाँच मिनट भूनने के बाद कम फ्लेम कर देंगे गैस का। चूड़ा का भूजा का कलर चेंज हो चुका है। इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। लो फ्लेम कर दिए हैं गैस का। अब दो मिनट और भून लेंगे। क्रिस्पी हो चुका है, चूड़ा भून चुका है। अब गैस ऑफ़ कर देंगे। अब इसी कढ़ाई में मटर फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे। तेल गरम हो चुका है और इसमें दो हरी मिर्च तोड़ के डालेंगे। प्याज डालेंगे। और प्याज को एक मिनट भुनेंगे।
प्याज एक मिनट भून चुका है। अब इसमें मटर डालेंगे। और भूनेंगे। गैस के फ्लेम कम कर देंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। पाँच मिनट भून लेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा सा धनिया पत्ता डालेंगे और भूनेंगे। एक मिनट और भून लेंगे। उसके बाद गैस ऑफ़ कर देंगे। मटर फ्राई हो चुका है। अब गैस ऑफ़ कर देंगे और एक बर्तन में निकाल लेंगे। नाश्ता बनकर तैयार है। चूड़ा का भूजा और मटर फ्राई। इसे आप भी बनाइए, खाइए और बताइए कैसा लगा मेरा वीडियो। फिर मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ। धन्यवाद।